तो नमस्कार दोस्तों, इस नई वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इंडियन Air Force Agniveer अग्निपथ वायु का 2023 का जो फर्स्ट वैकेंसी निकलने वाली है उसका NOTIFICATION जारी कर दिया गया है। यानी कि दोस्तों आपको पता ही होगा कि जब से अग्निवीर स्कीम लागू हुआ है, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में हर छः महीने पर वैकेंसी निकलती है। तो जो फर्स्ट वैकेंसी 2023 में आने वाली है, यानी कि अभी से ही इसका NOTIFICATION जारी हो चुका है। कब से आप अप्लाई कर सकते हैं इसका आपको पूरा विवरण इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं एप्लीकेशन बिगेन, यानी कि स्टार्टिंग कब से होगा, आप अप्लाई कब से कर सकते हैं। तो इसमें सात ग्यारह दो हज़ार बाईस से आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट दोस्तों तेईस ग्यारह दो हज़ार बाईस रखा गया है। एग्जाम डेट आपको अठारह से चौबीस जनवरी के बीच आपका एग्जाम हो जाएगा। दोस्तों ध्यान से देखिए, आपका अठारह से चौबीस जनवरी के बीच में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। दोस्तों एडमिट कार्ड जब आपका एग्ज़ाम होगा उससे पहले आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा एयरफोर्स के तरफ से। जनरल ओबीसी के लिए ढाई सौ आपको फ़ी लगने वाला है, एससी एसटी के लिए दो सौ पचास रुपया फ़ी लगने वाला है। और पेमेंट आपको debit card, credit card, net banking यानी कि ऑनलाइन माध्यम से ही करना है। दोस्तों इसमें एज की बात की जाए तो आपको पता ही होगा, नहीं पता होगा यदि नए नए आप अप्लाई करने के फिराक में हैं तो आप साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस वर्ष तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वही दोस्तों ट्रेडमैन की यदि बात की जाए तो आप ट्रेडमैन के लिए तेईस वर्ष तक अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर इंडियन Air Force Agniveer वायु इंटेक के जनवरी 2023 में आपको जो योग्यता चाहिए वो आपको चाहिए ten plus two intermediate with physics, math and English, इन सभी में आपको पचास परसेंट मार्क्स होना अनिवार्य है। या फिर three year diploma in engineering, mechanical, electronic, electronics, automobile, computer science, instrumentation technology, information technology with minimum fifty percent marks and fifty percent marks in English in diploma. तो दोस्तों यदि आप टेन प्लस टू किए हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ और इंग्लिश में पचास परसेंट मार्क्स है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप तीन साल का डिप्लोमा किए हैं किसी भी कैटेगरी से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें भी आपको पचास परसेंट मार्क्स होना अनिवार्य है। या फिर दो ईयर का वोकेशनल कोर्स भी यदि आप किए हैं, non vocational subject physics and math from any recognise board fifty percent marks, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ज़्यादा डिटेल के लिए आप NOTIFICATION देख सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको प्रोवाइड करवाया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर Other than science subject eligibility, तो यहाँ पर दोस्तों ten plus two intermediate with minimum fifty percent marks aggregate and fifty percent marks in English या फिर टू ईयर वोकेशनल कोर्स, वही चीज़ें आपको यहाँ पर भी दिखाई दे रही है। हाइट की बात की जाए तो दोस्तों मिनिमम हाइट आपको एक बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, चेस्ट की बात की जाए तो आपको जितना चेस्ट होगा उसके फाइव सेंटीमीटर आपको एक्सपेंड करना होगा आप फिजिकल में जब जाएंगे। जैसे कि अस्सी हो गया तो यहाँ पर आपको पचासी फुलाना पड़ेगा। अब यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं पेमेंट की, तो यहाँ पर फर्स्ट मंथली पैकेज आपको फर्स्ट ईयर में जो है तीस हज़ार है, इन हैंड आपको इक्कीस हज़ार मिलेगा। तीस परसेंट अग्निवीर क्रॉप्स फंड में आपका तीस परसेंट आपका चला जाएगा जो कि नौ हज़ार रुपये होगा। सेकेंड ईयर में आपको तैंतीस हज़ार मिलेगा जो कि आपको इन हैंड तेईस हज़ार मिलेगा, नौ हज़ार नौ सौ आपका अग्निवीर क्रॉप्स फंड में चला जाएगा। थर्ड ईयर में आपको छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगा जो कि आपको इन हैंड पच्चीस हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये मिला मिलेगा पर मंथ। और यहाँ पर दोस्तों जो अग्निवीर फंड में आपका इसमें आपको थर्ड ईयर में दस हज़ार नौ सौ पचास रुपये जाएगा। चालीस ईयर फोर्थ ईयर में आपको मिलेगा पेमेंट जो कि इन हैंड अट्ठाईस हज़ार आपको मिलने वाला है और बारह हज़ार रुपये आपका अग्निवीर क्रॉप्स फंड में चला जाएगा। टोटल दोस्तों क्रॉप्स फंड में आपका इकट्ठा होगा पाँच लाख दो हज़ार। और दोस्तों एक्स्ट्रा एग्जिट आफ्टर यदि चार साल के बाद आप एग्जिट कर जाते हैं तो ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार मिलेगा ये, और पाँच लाख हो अप टू पच्चीस percent will enrol the regular regular cadre of the Indian air force. यानी कि इनमें से जिनका भाग अच्छा रहेगा, जिनका कैरेक्टर उसमें अच्छा देखा जाएगा, उनमें से पच्चीस परसेंट जवान को हमेशा के लिए भर्ती कर लिया जाएगा। तो दोस्तों यही थी पूरी जानकारी। यदि इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं, पूरी सहायता आपकी की जाएगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।